आज मैं शेयर करने वाली हूँ chicken recipe. ये बहुत ही आसान तरीका है और बहुत टेस्टी बनता है चिकन इस तरीके से बना के, और कोई झंझट भी नहीं है ज़्यादा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में चार चम्मच हम तेल डालेंगे। तो ये मैंने सरसों का तेल लिया है, इसमें खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने एक तेज़पत्ता लिया है, दालचीनी ली है, काली इलायची ली है, दो तीन हरी इलायची लिए हैं, लौंग लिए हैं, काली मिर्च और एक जावित्री, और साथ में ही डालेंगे एक चम्मच साबुत जीरा। सारी चीज़ों को थोड़ा फ्राई होने देंगे। उसके बाद डालेंगे ये चार प्याज हैं जिनको मैंने लंबा स्लाइस में काटा हुआ है। इस तरीके से काटने पर ये प्याज जल्दी से गल जाता है। तो जब भी आपको चिकन बनाना हो, प्याज को इसी तरीके से काट के ले सकते हैं। अब हम चलाते हुए प्याज को भूनेंगे जब तक इसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। ये देखिए थोड़ा कलर इसका चेंज हो गया है, प्याज फ्राई हो गया है। ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। अब इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो मैंने ये एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, इसे डाल देंगे। अब इसे भी हम चलाते हुए पकने देंगे, फ्राई होने देंगे अच्छे तरीके से। अब डालनी है हरी मिर्च। ये मैंने दो तीन हरी मिर्चें ली हैं, इनको मैंने इस तरीके से लंबा काटा हुआ है, तो इनको डाल देंगे। और साथ में ही डालेंगे धनिया के डंठल। ये डालने से चिकन में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, ये आप भी ज़रूर डालिएगा। थोड़ा चला लेंगे। उसके बाद इसमें मसाले डालने हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, साथ में ही एक चम्मच भर के धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच इसमें जीरा पाउडर डालेंगे। वैसे रेडीमेड chicken masala भी मिलता है, अगर आप डालना चाहें तो वो डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से भी चिकन बहुत ही अच्छा बनता है, टेस्टी बनता है। उसके बाद ये मैंने वन के जी चिकन लिया है, इसे डाल देंगे। अब नमक डालना है स्वाद के अनुसार। उसके बाद हम डालेंगे ये पिसे हुए टमाटर। ये मैंने तीन टमाटर लिए थे, इनको मैंने पेस्ट बना लिया था। अब बहुत ही अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को मिलाना है और चलाते हुए हम इसे पकने देंगे थोड़ी देर खुले में। बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला चिकन है और टेस्टी बहुत ज़्यादा बनता है। अगर आप चाहें तो टमाटर को प्याज के बाद डाल सकते हैं और उसे पहले फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए इसमें से पानी निकल रहा है। हम जितना इसको पकाते जाएंगे पानी निकलता जाएगा। अभी मैंने तेज़ आंच की है।
तो ये थोड़ा पक चुका है हल्का सा। अब इसको हम ढक के पकने देंगे कम से कम 10 से 15 मिनट तक, क्योंकि चिकन है इसमें तो टाइम लगता है। 15 मिनट हो गए हैं तो कढ़ाई का ढक्कन हटा देंगे। ये देखिए चिकन का कितना अच्छा कलर दिख रहा है, बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुका है। आप अगर ग्रेवी ज़्यादा बनाना चाहें तो आप पानी डाल सकते हैं, तो गर्म पानी ही डालना है। अगर आप पकने के बाद डाल रहे हैं तो। अब चिकन का टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं इसमें बहुत सारा हरा धनिया डालूँगी। आसान तरीके से बनने वाला चिकन बनके तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।